हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा होगा कि जो दिव्यांगजनों का रिजल्ट आया था कल, डीवी का जो नोटिस आया था, यानी डीवी का जो शेड्यूल आया था, तो उस लिस्ट में बहुत सारी गड़बड़ियाँ नज़र आ रही है। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो दिव्यांगजन हैं, उन्होंने व्हाट्सअप करके अपना जो रिज़ल्ट शीट है वो मुझे दिया और मैं देखकर आश्चर्यचकित हो गया कि बहुत सारे ऐसे दिव्यांगजन हैं जिनका चौरासी नंबर लाने के बाद भी उनको डीवी के लिए नहीं बुलाया जा रहा है। ठीक है, और कुछ ऐसे कैंडिडेट, मेरे पास एक कैंडिडेट का डिटेल है जिनका सिर्फ 57 नंबर है नॉर्मलाइज मार्क्स, और उनका सिलेक्शन उनका लिस्ट में रोल नंबर मौजूद है। तो कम वालों का है और ज़्यादा वालों का नहीं है, जबकि 57 और 84 लाने वाला दोनों सेम कैटेगरी से बिलोंग करता है। ठीक है, तो खैर आप देखिए इस वीडियो को पूरा, और इस वीडियो में सोचने वाली बात है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, और हो सके तो इस लिंक को ट्विटर पे आप कमेंट में डाल दीजिएगा और ट्वीट कर दीजिएगा रेलवे मिनिस्टर को कि हमें इंसाफ चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हो सकता है कि रेलवे की गड़बड़ी हो सकती है या फिर बहुत सारे चांसेस बन रहे हैं, या हो सकता है कि रेलवे की जो वेबसाइट है उसको शायद किसी ने हैक कर लिया हो और रोल नंबर का अदला बदली वहाँ पर हो सकता है, क्योंकि आजकल के समय में हैकिंग बहुत ही ज़्यादा उपयोग में हो रहा है और सरकारी वेबसाइट भी इससे दूर नहीं है, हैकर के कब्जे में सब कुछ हो सकता है, हम लोगों ने देखा है पिछले कुछ दिनों में। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं आपको सबूत के साथ फ़िलहाल दो रोल नंबर ऐसे दिखाऊंगा, जैसे 57 वाला का हो गया है लिस्ट में आपको रोल नंबर दिखाऊंगा, और 84 वाला का रोल नंबर में मौजूद नहीं है उस जो कल नोटिफिकेशन जारी किया था रेलवे ने वहाँ पर। ठीक है, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, और इसको ट्विटर पे इसको ज़रूर आप लोग टैग करके रेलवे मिनिस्टर को मैसेज कीजिएगा। ठीक है, तो चलिए चलते डायरेक्टली रोल नंबर आपको दिखाते हैं। सो फ्रेंड्स, मेरे पास एक रोल नंबर है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये रोल नंबर है। ठीक है दोस्तों, तो ये रोल नंबर को हम चेक करते हैं लिस्ट में कि ये रोल नंबर वहाँ पर मौजूद है या नहीं है। ठीक है, सो फ्रेंड्स, ये रहा वो ऑफिशियल सूचना जहाँ पर आप लोगों ने शायद अपना रिजल्ट चेक किया होगा कि डीवी के लिए आपको बुलाया जा रहा है या नहीं जा रहा है। ठीक है दोस्तों, तो यहीं पर हम सर्च करेंगे तो रोल नंबर हम यहाँ पर देखते हैं और लाइव आपको दिखाते हैं कि कैसे रेलवे वालों ने गलती की है या फिर कुछ तो ऐसा है जो हम लोगों की नज़र नहीं आ रहा है। ठीक है, तो फिलहाल हम चेक कर लेते हैं। तो चलिए मैं रोल नंबर एंटर करता हूँ और साथ ही साथ आप लोग अपने से भी वेरीफाई इसको कर सकते हो। ठीक है, क्योंकि बिना सबूत के, बिना कोई प्रमाण के मैं किसी प्रकार कोई वीडियो नहीं बनाता हूँ। चलिए मैं रोल नंबर एंटर कर रहा हूँ। फिलहाल रोल नंबर तो एंटर कर दिया, अब सर्च में हम क्लिक करते हैं।
तो फ्रेंड देखिए यहाँ पर ये हाईलाइट हो गया, मतलब ये रोल नंबर यहाँ पर मौजूद है। और आप सभी लोगों ने देखा था जो इनका जो नॉर्मलाइज मार्क्स है वो आपका कितना था। दोस्तों यहाँ देखिए एक कैंडिडेट का जो ये रोल नंबर मैंने एंटर किया, इनका जो नॉर्मलाइज मार्क्स है वो आपका है 57। देखिए यहाँ पर, ठीक है, नॉर्मलाइज मार्क्स 57 हो गया। तो 57 में इनका सिलेक्शन हो गया, यानी फ़िलहाल अब इनको डीवी के लिए जाना पड़ेगा, इनका डीवी के लिए सिलेक्शन हो चुका है, ठीक है। अब चलते हैं हम दूसरे कैंडिडेट के डिटेल में देखते हैं। सो फ्रेंड मेरे पास और एक रोल नंबर है, देखिए यहाँ पर ये रोल नंबर है, तो इनका जो मार्क्स है नॉर्मलाइज मार्क्स देखिए यहाँ पर ये हो गया नॉर्मलाइज मार्क्स। तो नॉर्मलाइज मार्क्स कितना है, तो 84.15211, ठीक है दोस्तों। तो चलिए इनका रिजल्ट भी अब हम देख लेते हैं लाइव। सो फ्रेंड्स मैंने रोल नंबर एंटर कर लिया, अब इसमें सर्च पे क्लिक करते हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर सर्च में क्लिक करने के बाद इस रोल नंबर में यहाँ लिखता है नो रिजल्ट, यानी ये रोल नंबर इस लिस्ट में मौजूद नहीं है। तो मौजूद नहीं है मतलब ये कि इनका सिलेक्शन नहीं हुआ। अब सोचिए दोस्तों आप लोग को रेलवे को भी इस वीडियो में संज्ञान लेना चाहिए, क्योंकि मैंने लाइव आपको दिखा दिया कि कैसे 57 वाला का सिलेक्शन हो चुका है और जो 84 है कैंडिडेट का आया है उसका सिलेक्शन नहीं हुआ, जबकि मैंने खुद कैंडिडेट ने वेरीफाई किया और जो कैंडिडेट ने लगातार 2-3 कैंडिडेट ने मुझे सबूत के साथ बताया कि सर ये दोनों कैंडिडेट ने एलडी से ही अप्लाई किया था, यानी लोकोमोटर डिसेबिलिटी से, जिसका cut off same to same होना चाहिए। ऐसा नहीं कि ये कैंडिडेट किसी और कैटेगरी से बिलोंग करता है और ये कैंडिडेट किसी और कैटेगरी से बिलोंग करता है, जबकि दोनों के दोनों कैंडिडेट सेम कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और एक का सिलेक्शन होता है जिसका मार्क्स कम है 57 है, और एक कैंडिडेट है जिसका सिलेक्शन नहीं होता है और इनका मार्क्स ज़्यादा है। तो रेलवे को यहाँ पर मंथन करना पड़ेगा कि कहीं से कुछ तो चूक हुई है या फिर हो सकता है बहुत ही बड़े फर्जीवाड़ा का यहाँ पर हो सकता है। तो दोस्तों हम सभी लोगों को मिलकर इसके प्रति आवाज़ उठाने की ज़रूरत है और जितने यूट्यूबर यूट्यूब चलाते हैं, एजुकेशन चैनल चलाते हैं, उन सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि किसी दिन एक दिन मिलकर ट्विटर पे एक आवाज़ उठानी चाहिए। और साथ ही साथ दोस्तों आप लोगों ने शायद यहाँ देखे होंगे कि लिस्ट में कहीं भी कट ऑफ नहीं है दोस्तों, जो कि बहुत ही ज़्यादा सोचने ये योग्य बातें हैं कि यहाँ पर देखिए फ़िलहाल कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ, तो 1990 लोगों का सिलेक्शन हो चुका है, लेकिन यहाँ पर कट ऑफ नहीं दिया। इसी से बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट हो रहा है। अगर रेलवे यहाँ पर सिलेक्शन लिस्ट के साथ कट ऑफ भी दे देती कि इस 57 या जो भी 57 या फिर किस आधार में कम लोगों को कम कट ऑफ वाले को हुआ है और ज़्यादा कट ऑफ वाला का नहीं हुआ, लेकिन 85 और 84 मार्क्स ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट का डिटेल है मेरे पास। 57 से ऊपर नंबर लाने वाले बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है और 84, 85 तक ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। तो दोस्तों जैसा कि हम लोगों ने देखा था 2018 वाले ग्रुप डी में कि किसी किसी जोन में कट ऑफ हाई चला गया था एलडी का, लेकिन 84, 85 नहीं गया था, ठीक है। तो 84, 85 जाना भी असंभव है। तो अब रेलवे की क्या इसमें क्या कार्रवाई करती है रेलवे, अगला स्टेप क्या लेगा, लेकिन अगर हम चुप बैठेंगे तो रेलवे किसी प्रकार कोई संज्ञान नहीं लेगा और इसके भुक्तभोगी होंगे दिव्यांगजन। तो दिव्यांगजनों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दें और साथ ही साथ ट्विटर पे भी आवाज़ उठाए और किसी एक दिन इसको ट्रेंड में लाएं, तभी कुछ हो पाएगा। तभी जितने लोग जिन्हें सिलेक्शन नहीं हुआ है उन लोगों का भी सिलेक्शन होगा और जो जेन्युइन रिजल्ट है वो रेलवे जारी करेगा, तभी सारा कुछ क्लियर होगा। तो फिलहाल ये सूचना आ रही थी, तो मैंने एक दिन डिले करके सारा कुछ वेरिफिकेशन करके ही ये वीडियो आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। तो सूचना कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ ही साथ अच्छा लगा तो लाइक शेयर अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ज़रूर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।